नमस्कार, आप देख रहे हैं जेटीएन लाइव और एक खास कार्यक्रम के साथ हम यहाँ पर मौजूद हैं। एक खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ हैं यहाँ पर, जो ग्लोबल एक्टिव सिटी आपने सुना होगा कि एक इनिशिएटिव है और ग्लोबल इनिशिएटिव है, बोकारो में है और बोकारो का भी चयन हुआ है ग्लोबल एक्टिव सिटी के तौर पर। और इस पूरे प्रोजेक्ट को इम्प्लीमेंट करने के लिए एक बड़ा नाम है इस शहर का, बहुत परिचित नाम है, बॉलीवुड के वेटरन खिलाड़ी रह चुके हैं, आपको पता है jaideep sarkar के बारे में। इस वक्त सरकार दा हमारे साथ मौजूद हैं और सरकार दा, सबसे पहले तो आपका स्वागत JTN NEWS INDIA पे।
धन्यवाद JTN NEWS को और आपको भी। और मुझे बहुत खुशी है कि हम लोग एक ऐसे मिशन में चले हैं जो कि वैश्विक है और भारत का पहला शहर बोकारो है जो कि अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति समर्थित ग्लोबल एक्टिव सिटी कार्यक्रम का पहला और अभी तक का एकमात्र शहर है।
सरकार दा, सबसे पहले तो हम लोग आते हैं कि जो मिशन है इस इनिशिएटिव को लेकर के, बोकारो स्टील मैनेजमेंट और जो स्थानीय जिला प्रशासन है उसके समन्वय से ये सारा इम्प्लीमेंटेशन होना है बोकारो स्टील सिटी के अंदर। सरकार तो सबसे पहले तो मिशन पे जाते हैं कि इस पूरे एक्टिविटी का मिशन क्या है।
देखिए, एक शब्द में कहें तो ये खेल कूद का विराट रूप है। हम लोगों के देश में जो साधारण मानसिकता है वो है कि स्पोर्ट्स को हम लोग जीत हार और मेडल तक ही सीमित रख देते हैं। और शायद कहीं ना कहीं मुझे बोलने में ज़रा भी हिचक नहीं है, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो या कहीं के भी कोई फेडरेशंस हो, उनको इस चीज़ पर मंथन करना बहुत ही आवश्यक है कि समाज में हम खेल को किस रूप में ले जा रहे हैं। अगर समाज में हम खेल को ले जा रहे हैं, छोटे-छोटे न्यूक्लियस प्रोजेक्ट, ये जो ग्लोबल एक्टिव सिटी प्रोजेक्ट है ये न्यूक्लियस प्रोजेक्ट मतलब सबसे छोटी इकाई को हिट करना। छोटे से शहरों में ऑर्गेनाइज सिटीज़ जहाँ हैं वहाँ पर सभी के लिए स्पोर्ट्स हो, और जब सभी के लिए स्पोर्ट्स होगा तो हमारा स्पोर्ट्स पिरामिड बढ़ेगा, क्वांटिटी से ही क्वालिटी मिलती है। और उस समय जितने भी फेडरेशंस हो, सरकार हो, उनको मेडल्स भी आएँगे और बच्चे और सारे लोग स्वस्थ भी रहेंगे। दोनों टारगेट फुलफिल होगा, क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों होगा। लेकिन उस एंगल से काम बहुत धीमा है या अभी तक उस इतने बड़े हमारे हमारा देश जो भारतवर्ष दुनिया का सबसे बड़ा यूथ पॉपुलेटेड देश है, और जब हमें ओलंपिक में मेडल नहीं आती है जितना आना चाहिए, और जो जो भी आती है वो बहुत नाम मात्र, तो चिंतित सरकार होती है, सारे खेल खिलाड़ी वर्ग होते हैं, बस कुछ दिनों के लिए फिर सो जाते हैं। लेकिन ये जो मिशन है ये लगातार चलने वाली मिशन है। ये ग्लोबल एक्टिव सिटी एक तरह से स्पोर्ट्स कल्चरिंग का मिशन है, खेल संस्कृति को बढ़ावा देने का मिशन है। और आज के दिन में खासकर जब ये हम लोग कोरोना काल से गुजर रहे हैं और कोविड का प्रकोप पूरे विश्व में देखने को मिलता है, तो मेरे हिसाब से तो खेल कूद और शरीर चर्चा तो एक ब्रह्मास्त्र के रूप में काम आएगा। तो ये अगर आपका वैक्सीनेशन होती है तो बहुत अच्छी बात है जो अभी हो रही है, वो तो एक्सटर्नल सोर्स है, लेकिन आप अंदर से अगर स्वस्थ रहना चाहते हैं तो खेल कूद
एनर्जेट रहना चाहते हैं, एनर्जेटिक रहना चाहते हैं, पॉजिटिव मूव करना चाहते हैं।
डेफिनेटली।
सरकार तो आप बने रहिए हमारे साथ। इस बीच में जिला प्रशासन का प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है और डीसी साहब कुछ कह रहे हैं, जरा एक रिपोर्ट देख लेते हैं, फिर लौटते हैं इसी बातचीत पे।
शहरों में खेल कूद से संबंधित जो भी क्रियाकलाप होते हैं उसको नई ऊंचाई तक ले जाने का कार्य करना है। इस संबंध में इससे संबंधित जो भी व्यक्ति एवं व्यक्तित्व रहे हैं उनसे लगातार हमारा संवाद चलता रहा है और विशेष रूप से मैं मिस्टर जयदीप सरकार को बधाई दूंगा कि उनके अथक प्रयास और प्रशासन और बोकारो स्टील के बीच जो सेतु का कार्य किया है उन्होंने, हम सभी लोगों को जागरूक करने का जो कार्य किया है वो सराहनीय है। आने वाले समय में हम सभी लोगों का एक समेकित प्रयास रहेगा कि इसे एक विशेष स्थान दिया जाए बोकारो जिले में।
जैसा कि इस प्रेस ब्रीफिंग में उपायुक्त महोदय द्वारा बताया गया कि बोकारो डिस्ट्रिक्ट को ग्लोबल एक्टिव सिटी के तौर पर जो इसका चयन हुआ है, जिला प्रशासन का और साथ में पुलिस प्रशासन भी इसमें पूरी तरह साथ है। हम लोग इसको एक स्पोर्ट्स हब की तरह प्रयास करेंगे कि ये जिला डेवलप हो। काफ़ी फैसिलिटीज़ हैं, चाहे वो प्राइवेट फैसिलिटीज़ हो, गवर्नमेंट फैसिलिटीज़ हो। हम लोग चाहेंगे उस फैसिलिटीज़ को और उसका इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव किया जाए और जो यहाँ के लोकल बच्चे हैं स्पेशली, मुझे लगता है उनका फिटनेस लेवल देख के बच्चे काफ़ी एक्टिव हैं और वो अगर उनको अच्छा एक प्लेटफॉर्म मिले तो स्पोर्ट्स में किसी भी खेल में वो अच्छा करेंगे।
आपने देखा कि अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में और रिपोर्ट में भी जैसा कि बोकारो के उपायुक्त राजेश सिंह हैं और जो बोकारो के एसपी हैं चंदन कुमार झा साहब, उन्होंने भी इनिशिएटिव को अप्रिशिएट किया है और ख़ास करके एक जिक्र उन्होंने किया था कि जयदीप सरकार जी का जो कंट्रीब्यूशन है इसके अंदर, उन्होंने ये जिक्र किया कि वो सेतु का काम कर रहे हैं बोकारो स्टील और जिला प्रशासन के बीच में इस ग्लोबल एक्टिव सिटी के जो एक्टिविटीज़ हैं उसके कार्यान्वयन को लेकर के। जयदीप जी हमारे साथ बने हुए हैं। जयदीप दा, फिर से स्वागत है आपका। और हम लोग सुन रहे थे अभी डीसी साहब ने भी कहा, आपकी तारीफ की कि आप कनेक्टिंग लिंक हैं दोनों ये के बीच में आप समन्वय का काम कर रहे हैं। तो सबसे पहले ये बताइए कि जो इमीडिएट इनिशिएटिव है और इसका वो क्या-क्या होने जा रहा है।
सबसे पहले तो मैं हमारे उपायुक्त महोदय को बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगा क्योंकि उन्होंने मेरा नाम लिया। <laughs> ये अच्छी बात लगती है इस उम्र में भी इंकरेजमेंट आता है। और ये जो उन्होंने जैसा कहा कि जिला प्रशासन और बोकारो प्रबंधन, बोकारो स्टील प्रबंधन के बीच में मैं सेतु का काम कर रहा हूँ, तो मेरी जहाँ तक समझ है कि ये शहर जो है बोकारो स्टील सिटी का निर्माण जो है वो उसमें बोकारो स्टील प्लांट और बोकारो स्टील मैनेजमेंट का बहुत बड़ा हाथ रहा है। और आज भी इसको मोल्ड करने में या जहाँ भी जिस तरह की ज़रूरतें होती हैं इस शहर को इस जगह तक लाने में, एक ऑर्गेनाइज सिटी के रूप में हमारे सारे दुनिया के सामने में लाने में बोकारो स्टील मैनेजमेंट का बहुत बड़ा हाथ है। और ये इसलिए है क्योंकि जिला प्रशासन तो बाद में आई है, पहले तो हम लोग धनबाद में थे, लेकिन शहर बहुत क्यूट सा था, अच्छा था। तो मुझे ये जब जब मुझे ये फील हुआ तो मुझे लगा, और ये सिटी बेस्ड प्रोग्राम है, ये ग्लोबल एक्टिव सिटी जो है ये सिटी बेस्ड प्रोग्राम है, सिटीज़न बेस्ड प्रोग्राम है। तो ये सिटी बेस्ड प्रोग्राम को अगर हम और एनहांस करना चाहें तो डेफिनेटली उसके, उसके जो बिगेस्ट स्टेक होल्डर हैं, मतलब इस केस में बोकारो स्टील प्लांट, उससे तो संपर्क करना अति आवश्यक है, उसके बिना तो ये होगा ही नहीं, का सफल सफल नहीं हो पाएगा।
संभव ही नहीं है। सरकार का एक सवाल है, वो हम पब्लिक ओरिएंटेड सवाल ले रहे हैं कि बच्चे आज ग्राउंड से दूर हो गए, मोबाइल में जो गेम है उसमें बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, फिजिकल एक्टिविटी हो नहीं रहा है, बच्चे ग्राउंड छोड़ करके मोबाइल में घुस गए हैं, ये शिकायत गार्जियंस की भी है। तो आप बच्चों को मोबाइल से निकाल के फिर वापस ग्राउंड में क्यों कैसे लेकर जाएंगे, ये ज़रा बताइए लोगों को।
एक छोटा सा एग्जाम्पल दूंगा जो कि हम लोग इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत सारी कंपनियां हैं, टेलीनार है, जियो है, इन लोगों से हम लोग संपर्क करेंगे और जितना आप ट्रेनिंग या एक्सरसाइज आपके कैलोरी बर्न होगी वो रिकॉर्डेड होगा, उसके अकॉर्डिंगली आपको जीबी में मुफ्त आपको रिचार्ज होगा, माने आपको बेनिफिट होगा। आज का ज़माना अगर चल गया है इस दुनिया की ओर, वर्चुअल दुनिया की ओर, तो वर्चुअल दुनिया को फिर रियल दुनिया में लाना है।
मतलब रणनीति भी वैसा ही बनाना पड़ेगा।
डेफिनेटली डेफिनेटली आज देखिए हम लोग के बच्चे जो हैं, अब बच्चे क्या बोलेंगे, हर उम्र के लोग वो एक्टिव एंटरटेनमेंट छोड़ के पैसिव एंटरटेनमेंट में चले गए हैं। आज अमिताभ बच्चन बनना कोई नहीं चाहता है, लेकिन अमिताभ बच्चन की फिल्म देख के तालियां बजाना चाहता है। तो दो तरह के एंटरटेनमेंट होते हैं, active and passive. Sachin Tendulkar को खेलता हुआ देख के सारे लोग टीवी के सामने तालियां बजाते हैं, खुश होते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन कहीं अच्छा हो कि बच्चे का सचिन खुद बनने की कोशिश करे, तो उसमें जो जो बेनिफिशियल फैक्टर्स जो शरीर में उसका काम देगा, मैदानों में दौड़ने कूदने में, हो सकता बन जाए, कौन जानता है।
कोशिश कर
तो बात यहाँ है कि हम लोगों का जो स्पोर्ट्स पिरामिड है, जिसको कि एक टेक्निकल शब्द है स्पोर्ट्स का, जिसमें कि बहुत कम परसेंटेज के लोग हमारे देश में खेल कूद को अपनाते हैं। आपको जान के आश्चर्य लगेगी कि पाँच परसेंट भी नहीं है, four point six nine percent भारतीय लोग एक्टिव स्पोर्ट्स को अपनाते हैं। इसमें क्रिकेट भी है। तो ये आश्चर्य है कि हम लोग किस तरह से विश्व में या ओलंपिक में अपना श्रेष्ठता प्रदर्शन करें या किस तरह से हम स्वस्थ रहें। और ये जो चीज़ है ये बहुत ही एक सीरियस चीज़ है जिसको कि हर क्षेत्र में करना चाहिए और डेफिनेटली इसको अगर किया जाएगा तो हमारा देश, हमारा समाज, देखिए समाज से ही सारी चीज़ें होती हैं, है ना। यूँ ही मेडल नहीं आता, यूँ ही कोई स्वस्थ नहीं रहता है, एक कल्चर डेवलप करना पड़ेगा।
एक कल्चर डेवलप करना पड़ता है। सरकार का एक बेसिक सवाल हम ले रहे हैं कि बहुत सारे बच्चे जो गार्जियंस हैं या बच्चे हैं उनका एक कंसर्न होता है कि जब वो कभी ट्रेनिंग लेते हैं या किसी फील्ड में जाना चाहते हैं तो जॉब ओरिएंटेशन का उनका जो ऑब्जेक्टिव है वो प्राइम ऑब्जेक्टिव होता है। तो आपको लगता है कि स्पोर्ट्स के फील्ड में जो एम्प्लॉयमेंट का जो कंडीशन है आपसे छुपा हुआ नहीं है, आपको लगता नहीं कि ये डिमोटिवेट करता है ये जो कल्चर है फिलहाल लोगों का?
देखिए इसमें मैं थोड़ा सा अपना आपका साथ भी देता हूँ और इसको थोड़ा सा और डिफरेंट वे में मैं अपनी विचार व्यक्त करना चाहता हूँ। वो ये है कि स्पोर्ट्स के अचीवर्स को ही नौकरी मिलती है आज तक, बाकी लोग क्या करेंगे? सब तो चैंपियन नहीं।
यही तो बेसिक सवाल है सरकार का, ये ये बेसिक सवाल है।
हाँ
हर कोई मेडल ओरिएंटेड नहीं है, हर कोई मतलब रैंकर नहीं है और हर कोई अचीवर नहीं है। ऐसे हालत में जो लोग वहाँ फील्ड में जिन लोगों ने पसीना बहाया उनके लिए क्या सिक्योरिटी है, उनके लिए क्या सिक्योरिटी है फ्यूचर के लिए?
हाँ, उसके लिए है। आज के ज़माने में अगर आप थोड़ा सा नज़र दौड़ाएं तो आपको मिलेगा कि जो स्पोर्ट्स एंड फिजिकल एजुकेशन के जो इंस्टीट्यूट्स हैं, जो कॉलेजेस हैं, मुझे नहीं लगता है कि फिजिकल एजुकेशन का या स्पोर्ट्स का कोर्स करने के बाद कोई भी बच्चा बैठा रहता हो, ये बहुत कम है या नेग्लिजिबल है। लेकिन मैंने देखा है कि अगर रेप्यूटेड इंजीनियरिंग कॉलेज से या मेडिकल कॉलेज से बच्चे नहीं निकले तो उनकी हाल भी बहुत अच्छी नहीं होती है।
नहीं होती है,
तो कहने का मतलब है कि ये डोमेन को, इस आयाम को बढ़ाने का काम भी स्पोर्ट्स ही करेगा। स्पोर्ट्स में सिर्फ जीत और हार वाली बात और मेडल वाली बात को जरा सा ब्रैकेट से अंदर रख के और बाहर हमको देखना पड़ेगा कि हम क्या कुछ कर सकते हैं। आज स्पोर्ट्स गुड्स मैन्युफैक्चरिंग की बहुत, हर कोई ट्रैक सूट पहनता है, हर कोई स्पोर्ट्स शू पहनता है, जाड़े के दिन में तो खासकर। लेकिन क्या वो जो कंपनी, चाहे वो कितनी बड़ी कंपनी हो, उसका कुछ परसेंटेज स्पोर्ट्स डेवलपमेंट में देना चाहिए। तो इस तरह का सरकार को नीति बनाना चाहिए, पॉलिसी मैटर वाली बात है।
ये तो पॉलिसी मैटर है, पॉलिसी मैटर है।
हाँ डेफिनेटली। और लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि फिजिकल एजुकेशन और स्पोर्ट्स के कोर्स करने वाले बहुत कम ऐसे हैं जिनको कि जॉब नहीं मिलेगा। उनको चैंपियन भी नहीं होना पड़ेगा, उनको कोर्स कंप्लीट करना पड़ेगा। स्पोर्ट्स मैनेजमेंट का कोर्स है, स्पोर्ट्स एडमिनिस्ट्रेशन का कोर्स है, बहुत सारे कोर्सेस हैं, हंड्रेड्स ऑफ कोर्सेस जो जॉब ओरिएंटेड है, जो जॉब ओरिएंटेड है, तरीके से खेलना।
जो जॉब ओरिएंटेड भी है और रिक्वायरमेंट भी है। लोगों को सिर्फ खेलना नहीं है, तरीके से खेलना पड़ेगा और तरीके से सीखना पड़ेगा,
इससे होगा क्या ना, इससे खेल का जो वो आयाम जो हमारे यहाँ कमज़ोर पड़ा हुआ है, वो लेवल हाई होगा।
वो लेवल। लेवल सरकार एक सरकार तो एक और है कि चूँकि हम लोग बोकारो में बात कर रहे हैं तो बोकारो में जो ग्लोबल एक्टिव सिटी के तहत जो आप लोग तैयारी कर रहे हैं स्पोर्ट्स को लेकर के, मेरे पास जो जानकारी है कि बहुत सारे मैदान हैं, बहुत सारे ग्राउंड्स हैं या स्टेडियम्स वगैरह हैं, उनको फिर से रिन्यू किया जा रहा है, फिर से तैयार किया जा रहा है।
आज हमारे यहाँ से भी
सबसे पहले तो इसकी ऑब्जेक्टिव पे जाइए कि मतलब ये ज़रूरी क्यों लगा आपको कि बोकारो स्टील मैनेजमेंट के पास जो इतना ज़्यादा ज़मीन है, सेक्टर के बीच में बहुत सारे प्ले ग्राउंड्स हैं, उनको फिर से रिवाइव करना है, फिर से स्पोर्ट्स कल्चर को डेवलप करना है। आपको लग रहा है कि ये जो कल्चर है उसको वाइव वापस रिवाइव करने की ज़रूरत है, और अगर ज़रूरत हो रहा है, री इनिशिएटिव अगर हो रहा है, तो नए क्या चीज़ है जिनको जोड़ा जा रहा है?
एक आ, आपको एक जानकारी मैं देता हूँ कि मैं आ, हमारे कुछ मित्रों के साथ डीसी साहब के कहने पर ही एक सर्वे किए थे। वो सर्वे था दो एंगल से हो रहा था। एक तो डेटाबेस कलेक्ट करने का कि हमारे शहर में जो जो इंटरनेशनल नेशनल स्पोर्ट्स पर्सन अलग अलग इवेंट के कौन कौन हैं, उनका डेटाबेस। ये एक्सरसाइज भी भारत में कहीं नहीं हुई है। यहाँ जनसंख्या गणना के लिए हमारे घर में कितने जानवर हैं उसका होता है, लेकिन स्पोर्ट्समैन कितना है, देखिए to be frank micro planning होना चाहिए।
ये सेंसेक्स हो रहा है, बिल्कुल,
बिना माइक्रो प्लानिंग और वेरी साइंटिफिक अप्रोच का हम बहुत कुछ रीच नहीं कर सकते। और दूसरा कि इस शहर में कितने ओपन प्लेएबल फील्ड्स हैं। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि पूरे झारखंड में और शायद मुझे लगता है कि और कहीं जगह के तुलना में बोकारो स्टील सिटी में प्लेएबल फील्ड्स, जिसको आप ग्री, जो ग्रीनरी भी भरे हुए हैं, बहुत हैं, मैक्सिमम है, ढाई सौ से ज़्यादा है, करीब तीन सौ के करीब है। एग्जैक्ट अगर हम देखें तो करीब तीन सौ के लगभग। हाँ, उसमें बहुत जगह पर ऐसे हैं कि थोड़ा सा उसको रिनोवेट करना होगा, थोड़ा सा उसको इंक्रोचमेंट फ्री करना होगा। तो ये सब चीज़ें, ये एक्सरसाइज जो है हम लोगों ने किया है और जिसके बाद पाया गया, ये सब फीडबैक हम लोगों ने ग्लोबल एक्टिव सिटी कमेटी को दिए हैं। तो यूँ ही उन्होंने हम लोगों को ये टैग नहीं दिया है और वहाँ वो ये देखे हैं कि यहाँ पर संभावनाएं हैं। यहाँ हम लोग जैसे कि बोकारो स्टील में सेल्फ फुटबॉल एकेडमी है, आर्चरी का सेंटर है, क्रिकेट का सेंटर है, आने वाले दिनों में और भी बहुत सारे खेलों के सेंटर बढ़ने वाले हैं और हमारे पास एक सशक्त वर्कफोर्स है और हमारे हायर मैनेजमेंट जो है, इवन कि हमारे डायरेक्टर इंचार्ज साहब बहुत ही कीन है स्पोर्ट्स को लेकर। क्यों कि स्पोर्ट्स को वो देख रहे हैं डीपर मीनिंग से, जैसे हमारे डीसी साहब देख रहे हैं उसी तरह से वो और अंदर को जा रहे हैं और ये समझ रहे हैं कि खेल कूद क्या कुछ कर सकता है।
मतलब एक चेंजेस ला सकता है और जो क्वालिटी लाइफ है, क्वालिटी लाइफ है उसको इन्हेंस कर सकता है।
और खेल एक समाज में डेफिनेटली डेफिनेटली क्वालिटी लाइफ को एनहांस करेगा।
सरकार का यही जो ग्लोबल एक्टिव सिटी है, बोकारो का चयन हुआ है, बोकारो स्टील मैनेजमेंट का और यहाँ के जिला प्रशासन का, दोनों का समन्वय है। आपका एक बड़ा रोल है इसके अंदर। JTN NEWS INDIA की तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं कि जब हम लोग अगली बार बात करें तो आपके पास बड़ा डाटा हो कहने के लिए, और आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारे चैनल की तरफ से।
धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद आपको भी। और आने वाले दिन में आपको भी मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि ग्लोबल एक्टिव सिटी कार्यक्रम में आप अपने चैनल के जितने भी लोग हैं सबके साथ सम्मिलित हों, इसका लाभ उठाएं और एक नई दुनिया की ओर हम लोग चलें, अच्छी दुनिया।
बिल्कुल, धन्यवाद सरकार आपका।
Thank you.
आप सुन रहे थे, ये थे jaideep सरकार, बता रहे थे कि कैसे ग्लोबल एक्टिव सिटी को लेकर के बोकारो में नया नया इनिशिएटिव होने जा रहा है। दोनों का, जिला प्रशासन का और बोकारो स्टील मैनेजमेंट का बहुत बड़ा रोल होगा इस पूरे मामले पर। हम भी उम्मीद करते हैं कि बोकारो के जो लोग हैं उनका जो मेंटल और जो फिजिकल हेल्थ है वो इन्हेंस होगा, वो अपग्रेड होगा। आप देख रहे हैं JTN NEWS INDIA। नमस्कार।